So hey guys, welcome back to another video. सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर दूं कि ये वीडियो किसी भी ब्रांड से स्पॉन्सर्ड नहीं है। जितनी भी earphones कंपनी मैं इस वीडियो में बता रहा हूँ उस सब की सच्चाई भी मैं आपको बताऊंगा। एंड उसके अलावा मैं आपको इस वीडियो में एक चीज़ ऐसी बता दूंगा जिससे आप कोई सी भी earphones की वो चीज़ देख के डिसाइड कर सकते हो कि वो earphones लेनी है या फिर नहीं। तो सबसे पहले तो भाई देखो यहाँ पर जितने भी earphones बता रहा हूँ वो सब है gaming earphones. इस वीडियो को बनाने के लिए यार काफ़ी ज़्यादा मुझे दिन एंड मेहनत दोनों चीज़ लग चुकी है, तो यार प्लीज़ एक लाइक तो कर देना। अब चलते अपने earphones के स्पेसिफिकेशन में, ठीक है। तो मैं यहाँ पर आपको बता दूँ, मैं यहाँ पर बता रहा हूँ earphones की, ठीक है, हेडफोन्स वगैरह की नहीं बता रहा, सिर्फ और सिर्फ earphones की। तो जब आप कोई न्यू Earphone लेते हो तो इसमें आपको पांच चीज़ें देखनी चाहिए। सबसे पहले होता है हमारा ड्राइवर, कि उस Earphone में कौन सा ड्राइवर लग रहा है एंड उसके साथ ही ड्राइवर का साइज क्या है एंड उसमें एक फ्रीक्वेंसी रेंज होती है वो आपको देखनी है कि कितनी है। एंड चौथा जो मेन चीज़ तो यही है टी एच डी, ये चौथा तो भाई आप ज़रूर देखना। और पांचवा है हमारा माइक। तो मैं आपको एक चीज़ पहले ही बता दूं कि इसमें काफ़ी सारी जो इन्फॉर्मेशन होती है ना वो earphones कंपनी प्रोवाइड नहीं करती, बिकॉज अगर आपको ये चीज़ें पता चल जाएंगी तो आप बहुत तेज़ी में उस earphones को रिजेक्ट कर दोगे अगर उन्होंने इन्फॉर्मेशन दे रखी होगी। अब बात कर लेते हैं गाइस ये जो हमारी पांच चीज़ें हैं इनमें होना क्या क्या चाहिए, ठीक है। अगर आप किसी भी earphones को लेना चाहते हो तो उसके जो ड्राइवर्स रहते हैं ना वो डायनामिक होते हैं ज़्यादातर earphones में, लेकिन अगर डायनामिक प्लस मैग्नेटिक ड्राइवर्स हों तो भाई बहुत अच्छा माना जाता है। तो जब भी कोई earphones ले रहे हो महंगी तो उसमें ये देखिए करो कि डायनामिक प्लस मैग्नेटिक ड्राइवर्स होने चाहिए साथ में। सेकंड है हमारा ड्राइवर साइज़, ठीक है। तो ड्राइवर साइज़ हर earphones में अलग-अलग होता है, ठीक है। तो आपको ये देखना है कि उस earphones का ड्राइवर साइज़ क्या है, ठीक है। तो जो मिनिमम हमारा रहेगा वो रहेगा एट, एट से नीचे मत लेना। वैसे हाँ मैं नाइन लिख रहा हूँ, लेकिन अगर एट हो तब भी चलेगा, अगर नाइन हो तब भी चलेगा। अगर उससे ऊपर है तो मैक्सिमम होना चाहिए ट्वेंटी, बिकॉज काफ़ी earphones में ना ड्यूअल ड्राइवर होते हैं, यानी कि हमारे लेफ्ट साइड में दो स्पीकर लगे हुए होते हैं एक Earphone के अंदर। तो उसमें अगर एक एट एम एम का है तो दोनों मिला के हो जाते हैं हमारे सिक्सटीन एम एम। तो उस हिसाब से ट्वेंटी एम एम भी चलेंगे। वैसे आप ज़्यादातर एटीन एम एम तक लिया करो, मतलब कि आठ से लेके अट्ठारह के बीच में, इनमें से लेना सारे बढ़िया रहते हैं आठ से लेकर अठारह तक में। अब गाइस बात कर लेते हैं हमारी थर्ड जो कि है फ्रिक्वेंसी रेंज। तो इस फ्रिक्वेंसी रेंज में हमारा जो लो होता है वो साइड होती है बेस की, एंड जो राइट साइड में इनकी फोर्टी थाउजेंड के आसपास लिखी रहती है काफ़ी earphones में, वो होती है हमारी ट्रेबल। gaming earphones में ज़्यादा महत्वपूर्ण रहती है ट्रेबल, जितनी अच्छी ट्रेबल होगी उतना ही अच्छा आपको gaming एक्सपीरियंस आएगा। देखो यार जो हमारी लेफ्ट साइड होती है ना जहाँ पर लिखा हुआ है दस, ठीक है, वो जितनी कम होती जाएगी उतना ही हमारा बेस एक्सपीरियंस बहुत हाई होता जाएगा, मतलब बेस उतना ही डीप होता जाएगा। जैसे जैसे उसके नंबर कम होंगे उतना ही हमारे बेस साउंड बढ़ेगा। और इसका अपोजिट होता है राइट साइड, जैसे जैसे उसके नंबर बढ़ेंगे उतना ही ट्रेबल का साउंड बढ़ेगा।
ठीक है? ठीक है तो ये सब चीज़ें मैं आगे भी बताऊंगा आपको। सबसे अब महत्वपूर्ण होता है हमारा टी एच डी लेवल, जिसे बोलते हैं हम टोटल हार्मोन डिस्ट्रीब्यूशन। अगर कोई earphones company T H D level provide करती है तो आपको आग बंद करके वो earphones ले लेनी है, क्योंकि भाई 90% कंपनी अपना टी एच डी लेवल नहीं बता दी। तो गाइस जो हमारा टी एच डी लेवल रहता है वो होता है zero point five. Zero point five एकदम बेस्ट माना जाता है, उससे नीचे आपको कोई भी earphones में नहीं मिलेगा। और 0.5 से लेके एक, दो, तीन ऐसे ऐसे करके दस तक टी एच डी लेवल हो सकता है। अगर दस से ऊपर हो तो आप वो earphones कभी मत लेना, अगर दस तक भी है तब भी चलेगा। अगर एक, दो, तीन हो तो भाई बहुत सही है, जीरो पॉइंट फाइव हो तो और भी सही है। अब आप लोग ये सोच रहे होंगे कि भाई ये टी एच डी लेवल होता क्या है। बहुत सिंपल वे में मैं आपको बताता हूँ। देखो गाइस, तीन साउंड हम रखते हैं। एक होता है हमारा एनिमी का फुट साउंड, दूसरा होता है हमारा गन शॉट साउंड, मतलब कि कोई फायरिंग कर रहा होगा तो उसका भी साउंड साथ में आ रहा होता है, एंड थर्ड होता है हमारा टीममेट साउंड। तो जब गाइज ये तीनों चीज़ें साथ में हो रही होती है तो काफ़ी बार ऐसा होता है कि हमारा जो फुट साउंड है ना वो काफ़ी लो हो जाता है आना, या तो बहुत earphones में ऐसा होता है कि वो earphones में फुट साउंड आता ही नहीं है, मतलब स्किप ही हो जाता है। तो उस वक्त काम आता है हमारा T H D level. T H D level जितना ही कम होगा उतना ही आपके जो फुट साउंड वगैरह है उसकी क्लियरिटी आएगी। मतलब कि अगर फुट साउंड भी आ रहा है एंड गन शॉट साउंड भी आ रहा है ना, तो आपको वो क्लियर सुनाई देगा, एंड उसके साथ ही जो फुट साउंड होगा ना उसकी आपको एग्जैक्ट लोकेशन भी आएगी कि कहाँ से फुट साउंड आ रहा है। तो सबसे मेन होता है टी एच डी लेवल। काफ़ी सारी earphones कंपनी इसी वजह से ये इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड नहीं करती। और मैं ऐसी ऐसी आपको gaming earphones आगे बताने वाला हूँ जिसको भाई सुनने के बाद आप क्या हो गए हैं, ये कंपनी भी इतनी घटिया है, मेरे को तो अच्छी लगती थी। लेकिन गाइज जब आप आगे जाके कंपिटिटिव में हार्डकोर मोड में gaming खेलोगे ना तो भाई ये earphones तो झिल जाएंगी पूरी, आपको बिल्कुल भी साउंड नहीं आएगा हार्डकोर मोड में, एंड आपको पता भी नहीं लग पाएगा कि गन शॉट कहाँ से आ रहे हैं एंड एनिमी कहाँ से आ रहा है। तो यहाँ पर मैंने जितनी भी earphones रखी है वो सारी वैल्यू में रखी है, 700 से लेके 400, 1000, 2000, 3000, 5000, इवन 7000 तक की भी हमने earphones इसमें रखी है। जो सी आपको बेस्ट लगे वो आप earphones ले लेना अगर आपका बजट हो तो।
गजब बेइज्जती है।
अब बात करते हैं हमारी बेस्ट earphones की कि बेस्ट earphones हमारी कौन सी होने वाली है। और जो भी earphones मैं इसमें बताऊंगा अगर उसकी स्पेसिफिकेशन मैंने नहीं दे रखे तो समझ जाना जो उसमें ड्राइवर्स है वो है डायनामिक ड्राइवर्स, एंड उसकी जो फ्रिक्वेंसी रेंज है वो है 20 से लेके 20,000। ओके, सेम सारी earphones में यही रहेगी अगर मैंने उसके स्पेसिफिकेशन नहीं दे रखे। सबसे पहले आती है हमारी एम आई की डुअल ड्राइवर, जिसके प्राइस है सिर्फ आठ सौ। आठ सौ रुपये में आपके जो डुअल ड्राइवर है उसमें मतलब एक साइड दो स्पीकर लगे हुए हैं, जो कि हमारा एक स्पीकर है टेन एम एम का एंड दूसरा है एट एम एम का। तो टोटल हमारा ईच साइड में हो जाते हैं एटीन एम एम के ड्राइवर्स, एंड साथ में फ्रिक्वेंसी रेंज दे रखी है इसमें बीस से लेके चालीस हज़ार। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर मैंने लिख रखा है बीस से लेके फोर्टी के हर्ट्ज तक। इस earphones में और कोई भी स्पेसिफिकेशन नहीं दे रखी, बस ये तीन चीज़ दे रखी है। एंड मैं आपको एक बात और बता दूं, जैसे कि किसी में डुअल ड्राइवर है, अगर उसमें detachable mic नहीं है तो उस earphones में आप ये समझ सकते हो कि आगे जाके वो चीज़ जो है ख़राब हो जाएगी। यानी कि अगर हम एम आई डुअल ड्राइवर की भी बात करें ना तो इसका लेफ़्ट साइड या फिर राइट साइड वर्क करना बंद कर देगा। ये ज़्यादातर उन earphones में होता है जिसमें detachable mic नहीं होता। और साथ ही उसके जो प्राइस है वन के से कम होते हैं, तब ज़्यादा चांसेस हो जाते हैं। अगर एक हज़ार से ऊपर की है तो उसमें बिल्ड क्वालिटी अच्छी रहती है। अब चलते हैं अपनी नेक्स्ट earphones की, जिसका नाम है क्लो। क्लो एक gaming earphones कंपनी है जो कि बनाती है अपने single driver, dual driver and triple driver की earphones. जैसे कि आप ऊपर देखोगे मैंने लिख रखा है प्लस माइक, यानी कि इसमें detachable mic भी है, ठीक है। अब इसमें बस जो आपके ड्राइवर्स हैं वो डुअल, सिंगल, ट्रिपल होते हैं, तो इसके प्राइस भी ऐसे ही होते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो सिंगल ड्राइवर में एक टेन एम एम का स्पीकर, डुअल ड्राइवर में सिक्स एम एम के, यानी कि दो होंगे, अगर ट्रिपल है तो तीन होंगे सिक्स एम एम के। सिक्स से आप मल्टीप्लाई कर सकते हो, यानी कि ईच साइज हो जाते हैं एटीन एम एम के ड्राइवर्स। इस earphones के जो करंट प्राइस चल रहे हैं वो भी मैंने आगे ले रखे हैं, जैसे कि साढ़े बारह सौ, साढ़े नौ सौ एंड साढ़े सात सौ। और मैंने स्पेसिफिकेशन नहीं दे रखी तो समझ जाना इसमें जो फ्रिक्वेंसी रेंज है वो बीस से लेके बीस हज़ार की होगी एंड जो इसके ड्राइवर्स हैं वो होंगे डायनामिक ड्राइवर्स, जैसे कि मैंने आपको शुरू में ही बता दिया था। चलते हैं अपनी थर्ड earphones कंपनी पे, जिसका नाम है पीट्रॉन। पीट्रॉन मुझे सबसे अच्छी लगती है बजट के हिसाब से, ठीक है। तो इसमें दो वेरिएंट आते हैं, एक होता है सिंगल ड्राइवर जिसमें मिलता है हमें detachable mic भी, जिसकी प्राइस रेंज है 600 एंड इसमें मैंने नो मोर इन्फो लिख रखा है, तो समझ जाना कि इसमें जो फ्रिक्वेंसी रेंज है वो सब दोनों सेम होएगी। पीट्रॉन कंपनी की जो बूम मल्टीबार डुअल आती है जिसमें डुअल स्पीकर लगे हुए रहते हैं ईच साइड, उसके प्राइस है सिर्फ 600 एंड उसमें detachable mic नहीं होता, तो उसके ज़्यादा चांसेस होते हैं कि आपका एक साइड काम करना स्लो हो जाएगा या फिर वर्क करना बंद कर देगा। नेक्स्ट कंपनी का नाम है हमारा एयर साउंड। एयर साउंड में हमारे ए वन हंड्रेड भी आती है एंड एक आती है ए टू हंड्रेड, जैसे कि मैंने लिख रखा है। ए टू हंड्रेड के जो प्राइस है वो है आठ सौ नब्बे एंड इसमें डुअल डायनेमिक ड्राइवर्स हैं जिसमें ट्वेल्व एम एम के ड्राइवर्स लगे हुए हैं। और बाकी चीज़ें आपको दिख चुका है कि बीस हर्ट्स की इसकी वही सेम टू सेम है फ्रिक्वेंसी रेंज एंड इसमें detachable mic भी है। थोड़ा यार मेरे को जुकाम हो रहा है तो उस वजह से मैं थोड़े से ढंग से वर्ड्स नहीं बोल पा रहा। अब नेक्स्ट earphone है हमारी प्लेक्सटन की जी फिफ्टीन, जो कि है gaming earphones. इसमें सिर्फ इन्होंने अपनी इन्फॉर्मेशन में दे रखी है डायनेमिक ड्राइवर, वो भी टेन एम एम के, और कोई भी इन्फॉर्मेशन नहीं दे रखी। देख लो भाई, बड़ी बड़ी कंपनी है एंड फिर भी अपनी इन्फॉर्मेशन नहीं देती। अब बात करते हैं हमारी लोगीटेक की जी ट्रिपल थ्री, जो कि आती है पैंतालीस सौ रुपये की एंड इसके जो ड्राइवर्स हैं वो है डायनामिक ड्राइवर्स एंड इसमें एक ड्राइवर लगा हुआ है फाइव पॉइंट एट का एंड दूसरा लगा हुआ है नाइन पॉइंट टू एम एम का। टोटल हो जाते हैं पंद्रह एम एम के ड्राइवर एक साइड पे। और इसकी जो फ्रिक्वेंसी रेंज है वो है बीस से लेके बीस किलो हर्ट्ज तक and same to same T H D level इन्होंने भी नहीं बता रखा एंड बाकी इन्फॉर्मेशन नहीं दे रखी। पैंतालीस सौ रुपये ले रहे हैं एंड फिर भी कोई इन्फॉर्मेशन नहीं दे रहे। वाह भाई वाह। अब बात कर लेते हैं हमारी बेस्ट earphones की, जिसका नाम है रेजर हैमर हेड। इसके तीन वेरिएंट अवेलेबल है, V two, I O S and pro V two. Price पैंतालीस सौ, साढ़े पाँच हज़ार एंड साढ़े सात हज़ार तक इनके तीनों वेरिएंट के प्राइस रहते हैं। एंड इसमें जो ड्राइवर दे रखे हैं वो है डायनेमिक प्लस मैग्नेटिक ड्राइवर्स, जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बता दिया था। एंड इसके जो ड्राइवर्स में एम एम लगे हुए हैं वो है टेन एम एम के ड्राइवर्स। एंड इसकी जो फ्रिक्वेंसी रेंज है वो है बीस से लेके बीस के हर्ट्ज तक। अगेन अगर बात करें तो इन्होंने भी अपना टी एच डी लेवल नहीं बता रखा। इतनी बड़ी कंपनी है एंड फिर भी टी एच डी लेवल नहीं बताते। चलो कोई दिक्कत नहीं, हम किस लिए बैठे हैं, हम दिखाएंगे ना इन सब कंपनियों की औकात की क्या है इनकी औकात, ठीक है। अब नेक्स्ट बात करते हैं हमारी फेवरेट हाइपर एक्स क्लाउड। इसमें बात करें तो इसमें वो डायनामिक प्लस मैग्नेटिक ड्राइवर्स हैं जो कि है 14 एम एम के। रेजर हैमर हेड से ज़्यादा अच्छे ड्राइवर्स इसमें दे रखे हैं, प्लस मैग्नेटिक ड्राइवर्स भी हैं तो और भी अच्छा है। एंड इन्होंने अपना जो टी एच डी लेवल है वो है दो परसेंट का, यानी कि बहुत सही माना जाता है, दो परसेंट भी बहुत सही है। एंड इन्होंने टी एच डी लेवल बता रखा है, यही बहुत बड़ी बात है। एंड फ्रिक्वेंसी रेंज इसकी बीस से लेकर बीस किलो हर्ट्ज तक है और इसका प्राइस है पैंतालीस सौ रुपये। वैसे तो पैंतालीस सौ रुपये ये सब चीज़ें दे रहे हैं तो ठीक है भाई। Earphones अगर आप पाँच हज़ार तक खर्च करना चाहते हो तो हाइपर एक्स क्लाउड से अच्छी कोई earphones हो ही नहीं सकती, ठीक है। अब बात कर लेते हैं हमारी फेवरेट कंपनी जिसका नाम है एसएस, एसएस रोग earphones कैट्रा, ठीक है। तो ये आती है साढ़े चार हज़ार रुपये की। इसमें जो फ्रिक्वेंसी रेंज है वो बढ़ जाती है हर earphone से। इसमें जो बीस से लेके चालीस किलो हर्ट्ज तक जा रही है, बाकी में बीस तक रहती है, लेकिन इसमें जा रही है चालीस किलो हर्ट्ज तक। एंड इसमें जो ड्राइवर्स है ना वो सारी earphone से अलग हैं, क्योंकि इसमें खुद के एसएस कंपनी ने अपने इनहेंस ड्राइवर्स डाल रखे हैं, यानी कि ना डायनामिक है ना मैग्नेटिक है, इन्होंने खुद से अपने ड्राइवर्स बना रखे हैं। तो भाई I think अच्छी होगी वैसे एसएस रोग earphones भी। लेकिन साढ़े चार हज़ार रुपये के प्राइस में मैं आपको सजेस्ट करूंगा हाइपर एक्स क्लाउड की। अब बात कर लेते हैं मोस्ट ट्रेंडिंग ब्रांड, ठीक है। तो भाई cosmic byte आपको पता ही होगा कि इनका C B E P zero three zero four zero five ऐसी ऐसी earphones आती रहती है। एंड इसमें अगर बात करें तो भाई कुछ भी चीज़ें नहीं बताते ये अपनी, ना ड्राइवर्स बताते कि कौन से ड्राइवर्स ये लगा रहे हैं, डायनामिक ड्राइवर्स हैं या फिर मैग्नेटिक ड्राइवर्स हैं, कुछ भी ये नहीं बताते। बस दो चीज़ें इनके पैक पे अवेलेबल रहती है, वो की है टेन एम एम के ड्राइवर्स प्लस फ्रिक्वेंसी रेंज क्या होती है बीस से लेके बीस किलो हर्ट्ज़, जो कि हर earphones में आपको सेम टू सेम मिलेगी। ये चीज़ आपने नोट करी है या फिर नहीं करी है वो मुझे नहीं पता, लेकिन अगर मैं आपको एक चीज़ रियलिटी बताऊँ ना तो आप लोग देखोगे जो हज़ार रुपये के प्राइस तक, मतलब अंडर थाउजेंड रुपीज़ में प्राइस में जितनी भी earphones है ना उसके स्पेसिफिकेशन सारे सेम होंगे, वो ही डायनेमिक ड्राइवर्स होंगे एंड साथ में डाल देंगे बीस से लेके बीस किलो हर्ट्ज तक की frequency range plus detachable mic. इन सब earphones में बस थोड़ी सी चीज़ें जो है वो चेंज हो जाती है, like earphones company, dual driver, single driver या फिर थोड़ी सी earphones की लुक्स। बस अंदर का जो माल है वो सारा चाइना से आता है एंड सेम टू सेम हो जाए एग्जैक्ट। तो यहाँ तक तो मैंने आपको बता दिया है ए टू जेड कंपनी। अच्छा जे बी एल भी रहती है, तो गाइस जे बी एल की जो क्वांटम फिफ्टी है ना, जो कि साढ़े एक हज़ार के आसपास आती है, तो उसका भी कोई ड्राइवर इन्फो उन्होंने नहीं बता रखा अपनी वेबसाइट वगैरह किसी चीज़ पे भी इन्होंने नहीं बता रखी कि कौन से ड्राइवर से यूज़ करते हैं। बस सेम टू सेम वही फ्रिक्वेंसी रेंज कितनी है इनकी, 20 से लेके 20 किलो हर्ट्ज तक। एंड जो ड्राइवर्स है वो है सिर्फ 8.6 एम एम के ड्राइवर्स। अब JBL इतनी बड़ी कंपनी है तो शायद वो जो ड्राइवर है वो उनके खुद के हों, लेकिन भाई इन्फॉर्मेशन तो देनी चाहिए ना। चलो इतनी सारी मैंने earphones बताई है एंड मैंने शुरू में ही आपको बता दिया था कि आपको कौन सी चीज़ें देखनी चाहिए। अगर वो सब चीज़ें देख के भी अगर मेरी लिस्ट में से देख के लोगे तो आपको पता ही है हाइपर एक्स क्लाउड सबसे ऊपर आएगी, क्योंकि उसमें टी एच डी लेवल वगैरह सब चीज़ ए टू जेड सही है। बाकी दो तीन कंपनी और है जो मैंने खुद से रिव्यू करने के लिए मंगा रखे हैं उनके प्रोडक्ट्स, एंड मैं चेक करने के बाद आपको बताऊंगा कि वो प्रोडक्ट आप खरीदो या फिर नहीं। अब आप लोग ये सोच रहे होंगे कि भाई इतने सारे gaming earphones बंदे रिव्यू करते हैं लेकिन वो सब इतनी इन्फॉर्मेशन के बारे में क्यों नहीं बताते। तो मैं आपको सीरियसली बता दूं एक क्लियरली, अगर वो ये सब चीज़ों के बारे में बताने लगे आपको तो फिर भाई वो वीडियो क्यों डालेंगे, gaming earphones की रिव्यू क्यों करेंगे, क्योंकि उनके जो प्रोडक्ट्स होते हैं ऐसी कंपनियों के होते हैं जो कि अपने स्पेसिफिकेशन नहीं देती, जैसे कि cosmic byte हो गया या फिर JBL हो गया या फिर लोगिटेक भी हो गया, ठीक है। इतनी बड़ी बड़ी कंपनी है लेकिन ये अपनी इन्फॉर्मेशन नहीं प्रोवाइड करती एंड यही हाल है जो क्रिएटर्स होते हैं वो ये सब इन्फॉर्मेशन आपको नहीं बताते, जिससे कि आप उनकी वीडियो देखो एंड उन्हीं की जो उन्होंने गिनी चुनी पाँच छः कंपनियों के बारे में बता रखा होता है एंड आपको भी उन्हीं कंपनी की earphones लेनी पड़ जाती है। तो भाई ये चीज़ों का ध्यान रखे करो, ये चार चीज़ें तो ज़रूर देखे करो। बस गाइज आज के लिए इतना ही इस वीडियो में। पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर सकते हो। इसी के साथ गाइस मिलेंगे अगली वीडियो में। Bye bye, love you all.